Nurturing excellence.
Hello and welcome again to the YouTube channel of Abacus Academy. So exams are approaching, don't miss the opportunity to join the classes online और offline. अगर आप सैनिक स्कूल, मिलिट्री स्कूल की तैयारी कर रहे हैं, करना चाह रहे हैं या कर रहे हैं, तो हमारे कोर्सेज जो Online Offline दोनों मोड पे अवेलेबल है उनको मिस ना करें। और अगर आपसे इससे रिलेटेड कोई भी क्वेरी है तो बिल्कुल हमको ज़रूर संपर्क कीजिए, ठीक है। तो आज हम डिस्कस करेंगे, देखो हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं किसके बारे में, नेशनल अवार्ड्स। ऐसे ही अवार्ड्स जो इंटरनेशनल लेवल पे दिए जाते हैं, जिनकी वैल्यू इंटरनेशनल लेवल पे बहुत ही ज़्यादा है। वही बात है, सेम अवार्ड्स क्यों दिए जाते हैं, लोगों को इंसेंटिव, लोगों को बेटर सिटीजन बनाने के लिए, बेटर सोशल वैल्यूज़ इनकलकेट करने के लिए उनमें ये चीज़ें दी जाती है। तो ऐसे ही कुछ अवार्ड्स हैं जो इंटरनेशनल लेवल पे दिए जाते हैं और जिनकी मान्यता बहुत ही ज़्यादा है। अगर वो अवार्ड किसी को मिलता है तो वो बहुत ही ज़्यादा प्रेस्टिजियस है और वो आदमी बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। या फिर उसका contribution to the society, to the whole world एक बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, उन्हीं को ऐसे रिकॉग्नाइज़ किया जाता है। तो आज हम पढ़ेंगे Nobel Prize के बारे में, ठीक है। तो देखिए Nobel Prize होता क्या है। देखो कोई भी प्राइज़ उसको इंस्टीट्यूट करने के लिए पीछे कुछ ना कुछ हिस्ट्री होती है, उसकी कुछ ना कुछ स्टोरी होती है। हो सकता है किसी को इनकलकेट करने के लिए दिया जाए या फिर किसी चीज़ से कोई इंस्पायर होकर ये चीज़ करता है। तो ये देखो, पहले तो मैं इसका बेसिक डिटेल्स बता देता हूँ कि नोबेल जो प्राइज़ है सबसे मोस्ट रिकॉग्नाइज्ड अवार्ड है, ठीक है, जिसकी value all over the world ही बहुत ज़्यादा है, ठीक है, पहली बात तो। दूसरा ये है कि अलग-अलग फील्ड्स में दिया जाता है, ठीक है, अलग-अलग चीज़ों के लिए दिया जाता है, फिक्स कैटेगरीज है, इन्हीं कैटेगरीज में ये मिलेगा। ऐसा नहीं है कि किसी को भी दिया जा सकता है, ठीक है, किसी भी फील्ड में दिया जा सकता है, ऐसा नहीं। फिक्स छः कैटेगरीज है जिनमें ये अवार्ड दिया जाता है। पहली है लिटरेचर, कोई भी राइटिंग वर्क है, नॉवेल, स्टोरी, ठीक है, कुछ भी उपन्यास लिखा है किसी ने, किसी ने बहुत ज़्यादा बड़ा इपिक, एपिक लिखा है, उनको ये दिया जाता है, ठीक है। दूसरा फिजिक्स, फिजिक्स के फील्ड, फील्ड में भी ये मिलता है कि फिजिक्स के फील्ड में किसी ने रिसर्च किया है, बहुत अच्छा डेवलपमेंट लाया है जो ऑल ओवर द सोसाइटी या वर्ल्ड के लिए इम्पोर्टेंट है, जिससे टेक्नोलॉजी डेवलप हुई है, जो अच्छे काम करने के लिए यूज होगा अब, ठीक है। केमिस्ट्री में सिमिलर रिसर्च के लिए, इकोनॉमिक्स में मिलता है। इसके अलावा ये मिलता है, अ, फिजिक्स और पीस एंड मेडिसिन, जिसको हम बोल सकते हैं फिजियोलॉजी, यानी मेडिकल डिपार्टमेंट, ठीक है। मेडिकल वर्क के लिए साइंस में देखें तो मेडिकल वर्क के लिए केमिस्ट्री और फिजिक्स, इन तीनों में मिलता है। इसके अलावा लिटरेचर, पीस और इकोनॉमिक्स, इन चीज़ों के लिए ये अवार्ड मिलता है, छह फील्ड, ठीक है। इसमें होता क्या है, एक तो सर्टिफिकेट होता है, ठीक है। एक तो सर्टिफिकेट दिया जाता है जिसको बोलते हैं डिप्लो-, डिप्लोमा, एक गोल्ड मेडल मिलता है और साथ ही साथ में मॉनेटरी अवार्ड। मॉनेटरी अवार्ड का मतलब कुछ पैसे भी मिलेंगे इसके लिए, ठीक है, जो प्राइज मनी है वो भी इसमें दी जाती है, ठीक है। इसके बाद बात करते हैं आगे कि इसको इस्टेब्लिश किसने किया या फिर इसके पीछे हिस्ट्री क्या है। तो देखो, एक साइंटिस्ट हुआ करते थे, केमिस्ट थे एक्चुअली वो, अल्फ्रेड नोबेल, ठीक है, जिन्होंने क्या किया, वो केमिस्ट थे, केमिस्ट कम साइंटिस्ट थे, जिन्होंने एक, अ, नाइट्रोग्लिसरीन एक कंपाउंड है जिसको डिस्कवर किया, ठीक है, ठीक है, जो नाइट्रोजन है उससे कैसे एनर्जी प्रोड्यूस की जा सकती है, ठीक है, ये उन्होंने एक कंपाउंड डिस्कस किया कि नाइट्रोजन को कैसे हम एक, अ, यूजफुल एनर्जी में कन्वर्ट कर सकते हैं ताकि जिससे हम उसको यूज कर सकें, एनर्जी को, हीट एनर्जी को, जो भी है, ठीक है। लेकिन उस नाइट्रोग्लिसरीन जो अचीवमेंट था, जो डिस्कवरी थी या फिर जो इन्वेंशन था, उसको बाद में जो लोगों ने जिन्होंने यूज़ किया उन्होंने, उन्होंने उनको गलत तरीके से यूज़ करना स्टार्ट कर दिया, लाइक डायनामाइट। इसको डायनामाइट भी बोल सकते हैं। एक एक्सप्लोजिव होता है जिससे क्या होता है, बड़ा एक तरीके से बॉम्ब हो गया, ये एक्सप्लोजिव है, एक्सप्लोजिव केमिकल का उन्होंने डिस्कवरी कर दी और इसका फॉर्मूला भी उन्होंने बेच दिया। जब उन्होंने बेचा तब उनको पता नहीं था कि एक्सप्लोजिव की जैसे भी यूज कर लेंगे लोग आगे इसको। उनका मेन टारगेट ये था कि इसको एनर्जी प्रोड्यूस करने में काम में लिया जाएगा, ठीक है। फिर जब ये ऐसा हुआ तो उन्होंने जब, अ, उनकी डेथ होने वाली थी तो उन्होंने अपनी विल में लिखा कि मेरी जो भी इससे कमाई हुई है उससे, उससे एक प्राइज मनी इस्टेब्लिश की जाए और लोगों को ऐसे साइंस के फील्ड में डिस्कवरी करने के लिए दिया जाना चाहिए, ठीक है। जब ये स्टार्ट हुआ तब ओरिजिनली इसमें पांच ही फील्ड में दिया जाता था, फिजिक्स, केमिस्ट्री और फिजियोलॉजी यानी मेडिसिन, इसके अलावा लिटरेचर एंड पीस। लेकिन बाद में धीरे धीरे डेवलपमेंट स्टार्ट हुआ और जो स्वीडन की गवर्नमेंट है उन्होंने 1968 में डिसाइड किया कि हम इकोनॉमिक्स फील्ड में भी इसको देंगे। इकोनॉमिक्स फील्ड मतलब मनी से रिलेटेड जो भी साइंस है, ठीक है, कि वाई मनी इज इम्पोर्टेंट, कैसे हम मार्केट को रेगुलेट कर सकते हैं कि कहाँ महंगाई कम होगी, कहाँ महंगाई ज़्यादा होगी, महंगाई को कैसे कम ज़्यादा करें, क्यों रेट बढ़ती जाती है चीज़ों की, क्या प्रॉफिट होता है, क्या लॉस होता है, ये कैसे कैलकुलेट किए जाने चाहिए एक इंटरनेशनल लेवल पे, ठीक है। उस चीज़ को जो भी उससे रिलेटेड जो भी साइंस होती है उसको बोलते हैं इकोनॉमिक्स, ठीक है। इसके बाद में देखो कि Nobel most famous invention was dynamite, ठीक है, नाइट्रोग्लिसरीन, जो कि एक एक्सप्लोजिव पावर था, ठीक है। उस स्वीडिश, अ, जो ये स्वीडन के थे, इस स्वीडिश साइंटिस्ट ने फिर डिसाइड किया कि मैं अपने पैसे जो इससे कमाए हैं इस डिस्कवरी से, उससे मैं क्या करूँगा कि, अ, एक प्राइज इस्टेब्लिश करूँगा। तो अपनी विल लिखी और उनकी विल के अकॉर्डिंग टेन दिसंबर को हर एक साल, हर साल में क्या दिया जाता है, Nobel Prize दिया जाता है, जो 1901 में स्टार्ट हुआ था, ठीक है।
इसके बाद में देखो ये है हमारे लाइक क्वेश्चन, तो ये तो हो गई इनकी बेसिक्स बात। सबसे पहली बात यह है कि Nobel Prize विनर, हम तो इंडिया के दृष्टिकोण से देखेंगे कि इंडिया की तरफ से देखेंगे इंडिया को किसको किसको मिला है। तो सबसे पहला अगर ये Nobel Prize इंडिया में किसने जीता है तो वो कौन है, Rabindranath Tagore. Category literature, time period 1930, और उनकी बुक थी गीतांजलि, जो क्या थी, कलेक्शन ऑफ पोइम्स, बहुत सारी पोइम्स है, आप भी पढ़ के देखना, ठीक है। दूसरा हमारे सी वी रमन ने फिजिक्स की कैटेगरी में, तीसरा हरगोविंद खुराना मेडिसिन की कैटेगरी में, Mother Teresa peace, Subrahmanyan Chandrasekhar physics, Amartya Sen economics और वेंकट, वेंकटरमन रामाकृष्णन केमिस्ट्री, कैलाश सत्यार्थी पीस और अभिजीत बनर्जी अभी रिसेंट में मिला है 2019 में इकोनॉमिक्स के फील्ड में, ठीक है। तो ये याद रखना, ये नामों को ऐसे कि आप चाहो तो नोट कर लो और इनको एज इट इज़ ही याद कर लो, ठीक है। और ख़ासकर फर्स्ट, फर्स्ट इन साइंस, देखो इसकी भी इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है सी वी रमन वाले की। देखो फर्स्ट चीज़ जो सबसे पहले किसी को मिलता है उसकी तो इंपॉर्टेंस होती ही है, पर यहाँ ये जो सी वी रमन को मिला है ना फिजिक्स, टाइम पीरियड देखो 1930, ठीक है। अभी देश 1930 में गुलाम है और इंडिपेंडेंस की लड़ाई हम लड़ रहे हैं, ठीक है। उस टाइम पीरियड में अगर सी वी रमन को क्या मिलता है, एक साइंस के फील्ड में एक Nobel Prize मिलता है, तो ये बहुत बड़ी बात थी इंडिया के लिए। क्यों? क्योंकि जो अंग्रेज हम पे शासन कर रहे थे वो क्या कह के कर रहे थे कि आप लोग अनसिविलाइज्ड है, आपको मैनर नहीं है, आपके यहाँ डेवलपमेंट नहीं है। क्यों? क्योंकि आपको साइंस के बारे में नहीं पता, आपने बस स्पिरिचुअलिटी, स्पिरिचुअलिटी को ही गेन किया है, आध्यात्मिकता को ही गेन किया है, आपने साइंस के फील्ड में तो डेवलपमेंट ही नहीं लाए, आपको पता ही नहीं है साइंस कैसे वर्क करती है, आप इन चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज, इसलिए आप अनसिविलाइज्ड हो, आपको नॉलेज कम है। हम केवल आपको सिखाने ही आए हैं, हम आप पर राज करने नहीं आए। और उस पीरियड में जहाँ हमको वो कह रहे हैं कि हमको कुछ नॉलेज नहीं है, उस फील्ड, उस टाइम पीरियड में फिजिक्स साइंस के फील्ड में Nobel Prize जीतना बहुत बड़ी बात हो गई। तो ये क्वेश्चन भी बनता ही रहता है कि पहला साइंस के फील्ड में हमने Nobel Prize कब जीता, 1930, किसको मिला, सी वी रमन, चंद्रशेखर वेंकट रमन, और फिजिक्स के फील्ड में, ठीक है। तो इसकी भी इंपॉर्टेंस यहाँ ज़्यादा हो जाती है। बाकी ये लेटेस्ट में देखो, मैं सर्कल करवा देता हूँ, सर्कल क्या ये नहीं तो है, सारे के सारे ही याद कर दो, ठीक है। वापस बता देता हूँ, रविंद्रनाथ टैगोर को लिटरेचर के फील्ड में, सी वी रमन को रमन इफेक्ट, देखो यहाँ पे मैं चलो इसकी हिस्ट्री सारी बता देते हैं। रविंद्रनाथ टैगोर को तो राइटिंग के फील्ड में मिला गीतांजलि के लिए, गीतांजलि उनकी बुक थी पोएम्स की, उसके लिए उन्होंने जो लिखी, जहाँ शेक्सपियर फेमस था इंग्लिश में पोएम्स या फिर ये लिखने के लिए, वहाँ उस टाइम पीरियड में उसके बाद ये अगर ऐसी बुक लिखते हैं कोई जिसकी वैल्यू ज़्यादा, जिसमें भावार्थ बहुत गहरे गहरे हैं, उनके लिए इनको ये गीतांजलि के लिए ये Nobel Prize मिला है। दूसरा सी वी रमन, सी वी रमन ने क्या किया, रमन इफेक्ट को डिस्कवर किया। अब रमन इफेक्ट उन्हीं के नाम पे रखा हुआ है। रमन इफेक्ट होता क्या है कि देखो जो बहुत ज़्यादा टाइनी पार्टिकल है, देखो लाइट होती है वो हर चीज़ को क्रॉस कर जाती है, उसको मीडियम की भी ज़रूरत नहीं है, सो ये मीडि-, बिना मीडियम के भी वो जा सकती है जैसे स्पेस में आती है। लेकिन कुछ मीडियम है जिसके पार्टिकल बहुत ज़्यादा टाइनी है, बहुत ज़्यादा स्मॉल है, इतने ज़्यादा स्मॉल की नेकेड आई से तो देख ही नहीं सकते, उससे भी ज़्यादा स्मॉल है, बहुत ज़्यादा स्मॉल है। तो जब लाइट उस पर, उस पार्टिकल पे आके स्ट्राइक करती है तो वो क्या हो जाती है, स्कैटर होने लग जाती है, ठीक है, अलग अलग डायरेक्ट किसी भी डायरेक्शन में जा सकती है, ठीक है। और सबसे ज़्यादा स्केटरिंग होगी वो किस, कौन से लाइट की होगी, कौन से कलर की, ब्लू लाइट की, ठीक है। ब्लू लाइट की स्केटरिंग ज़्यादा होती है, ठीक है। ये उन्होंने डिस्कवर किया कि स्केटरिंग होती है लाइट की, ब्लू लाइट की सबसे ज़्यादा होती है। और इसी के कारण बाद में जाके लोगों ने डिस्कवर किया साइंस ने कि जो स्काई है उसका कलर ब्लू क्यों होता है, ठीक है, ये उन्होंने डिस्कवर किया था। तो उन्हीं के नाम पे इस इफेक्ट का नाम क्या रख दिया, रमन इफेक्ट, ठीक है, स्केटरिंग ऑफ लाइट। इसके बाद में देखो हरगोविंद खुराना जी, हरगोविंद खुराना जी ने मेडिसिन के फील्ड में मिला, उन्होंने बताया था कि प्लांट्स भी है लिविंग थिंग की कैटेगरी में ही आते हैं, क्योंकि वो भी ग्रो, उन्होंने डेफिनेशन बताई थी एक तरीके से कि किस चीज़ को हम लिविंग बोलेंगे और नॉन लिविंग चीज़ किसको बोलेंगे। तो प्लांट्स फिर उसके बाद में लिविंग थिंग की कैटेगरीज में रखे जाने लग गए। मदर टेरेसा, उनके अल्ट्रुइस्टिक वर्क, फिलेंथ्रोपिक वर्क के लिए, लोगों की सेवा करने के लिए, प्लेग के टाइम पे जब मुंबई में प्लेग फैल गया उसमें उन्होंने बहुत हेल्प की लोगों की। उस टाइम पे एक नर्सिंग स्टाफ की जैसे हर घर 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 जाके रोड पे हर लोगों की मदद की उन्होंने, ठीक है, इसलिए उनको पीस ये प्राइज़ मिला। फिर आता है चंद्रशेखर चंद्रशेखर वेंकट रमन, सॉरी सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, ठीक है, इनको भी फिजिक्स के फील्ड में अवार्ड मिला है। इन्होंने डेफिनेशन बताई है एक तरीके से ब्लैक होल की। देखो कैसे कि जो ब्लैक होल बनता किससे है, ये स्टार है, ठीक है। स्टार जब अपनी एनर्जी ख़त्म होने लग जाएगी तो वो क्या करेगा, एक्सपेंड होना, कॉन्ट्रैक्ट होना स्टार्ट कर देगा, वो कोलैप्स होना स्टार्ट कर देगा अपने ही अंदर। तो या तो वो लास्ट में जाके क्या हो सकता है, ब्लास्ट, ठीक है, और या फिर वो क्या बनेगा, ब्लैक होल। अब इन कौन सा स्टार ब्लास्ट होगा और डस्ट में कन्वर्ट हो जाएगा ब्लास्ट होके, और कौन सा ब्लैक होल बनेगा, उसके लिए एक लिमिट है उसके सन के मास की। सन या फिर स्टार है उसका मास कितना होना चाहिए, ठीक है, ताकि वो ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाए। वो लिमिट बताई है किसने, चंद्रशेखर ने, ठीक है। इन्होंने बताई थी कि कौन सा स्टार कितनी लिमिट होनी चाहिए कि इसके बाद इससे ज़्यादा होगा तो जैसे अब हमारा जो सन है उससे पाँच गुना या छः गुना से ज़्यादा इसका मास होगा, वो क्या हो जाएगा लास्ट में ब्लैक होल में कन्वर्ट हो जाएगा। ये उन्होंने बताई थी। तो उस लिमिट का नाम भी फिर इन्हीं के नाम पे रखा गया है, चंद्रशेखर लिमिट, ठीक है। इसके बाद में अमर्त्य सेन ने इकोनॉमिक्स के फील्ड में बहुत अच्छा काम किया है। वेंकट रमन रामाकृष्णन ने केमिस्ट्री के फील्ड में अच्छा काम किया है। कैलाश सत्यार्थी की बता देता हूँ, कैलाश सत्यार्थी ने चाइल्ड लेबर चाइल्ड लेबर को अवॉइड करने के लिए लोगों को इससे छुटकारा दिलवाया। चाइल्ड लेबर के अगेंस्ट इन्होंने फाइट की है कि लोग बाग अपने बच्चों से काम ना कराएं, छोटे बच्चों से, इसलिए इसके लिए इनको गवर्नमेंट ने भी बहुत हेल्प की, साथ में इन्होंने अपने इंडिविजुअल, अ, वर्क भी किया है। इसी को रिकॉग्नाइज करने के लिए इनको क्या मिला है, कैलाश सत्यार्थी को Nobel Prize, ठीक है। इनके साथ में Nobel Prize मिला था एक पाकिस्तान की मलाला यूसुफई को, ठीक है। इसके बाद में अभिजीत पालीवाल, इनको मिला है इकोनॉमिक्स के फी-, अ, फील्ड में कि जो पॉवर्टी एलिवेशन प्रोग्राम होते हैं, वो जो कौन से ऐसे प्रोग्राम होते हैं जो ज़्यादा इफेक्टिव होते हैं, उनके बारे में इन्होंने डिस्कवर किया। कुल मिला के पॉवर्टी को एलिमिनेट करने की फील्ड में इन्होंने ये काम किया है। अब एक एक देख लेते हैं। देखो यही बात वापस है कि गीतांजलि के लिए इनको क्या मिला है, Nobel Prize 1913 में फर्स्ट था, ठीक है। और ये पहले एशियन थे जिनको ये अवार्ड मिला है Nobel Prize, एशिया में पहली बार। जो देखो उस टाइम पे जो यूरोपियंस थे उनको लोग बाग बोलते थे वेस्टर्न्स, वेस्टर्न्स, और हमको ईस्टर्न या फिर ओरिएंटल। तो जो वेस्टर्न सोसाइटी है उनकी नज़र में इन ओरिएंटल सोसाइटी यानी पूरे एशियन पीपल को वो लो कैटेगरी के मानते थे क्योंकि वो अनसिविलाइज्ड है, ठीक है। तो उस टाइम पे इसकी वरीयता, इसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा हुई कि एशिया में पहली बार किसी को Nobel Prize मिला है, ठीक है। इसके बाद में हम आगे स्टार्ट करें C V Raman, scattering of light effect के लिए इनको ये अवार्ड मिला है जिसको हम रमन इफेक्ट कहते हैं, ठीक है। इन्होंने ही बताया था ये Nobel Prize के बारे में, सॉरी स्केटरिंग के बारे में। इसके बाद में हम बात करते हैं कि हरगोविंद खुराना जेनेटिक कोड को डिस्कवर किया इन्होंने, ठीक है, ठीक है, कि जेनेटिक्स को कैसे, अ, डिस्कवर करेंगे, protein synthesis, synthesis function in the protein synthesis में इसका क्या रोल है, ठीक है। इसके बाद में देखो मदर टेरेसा, मदर टेरेसा को पीस के फील्ड में मिला है 1979 में, ठीक है। She spend her life in the in, in India as a Roman Catholic nun, nun के रूप में। पुअरेस्ट ऑफ द पुअर की भी इन्होंने क्या किया है, मदद की है। Her humanitarian work led to the establishment of missionaries of, uh, missionaries of charity. इसके बाद इन्होंने इंस्टीट्यूशन भी इस्टेब्लिश किया गया इनके नाम पे। आगे देखो सुब्रमण्यम चंद्रशेखर, इनके नाम पे देखो चंद्रशेखर लिमिट को भी डिस्क्राइब किया गया है। ड्वार्फ मास क्या होता है, कितना कम मास होना चाहिए, evolution of star, star evolve कैसे होता है, उसके बारे में इन्होंने स्टडी की है और उनके लिए इसी फील्ड में इनको क्या मिला है, Nobel Prize. इसके बाद में Amartya Sen, contribution to the welfare of economics, ठीक है, इकोनॉमिक्स को बढ़ावा देने के लिए इनको क्या मिला है, इकोनॉमिक, अ, इकोनॉमिक्स साइंस के फील्ड में इनको क्या मिला है, Nobel Prize, ठीक है।
इसके बाद में ये आ जाता है हमारे वेंकट रमन। केमिस्ट्री में इन्होंने क्या किया, study of the structure and the function of the ribosome. Ribosome के स्ट्रक्चर एंड फंक्शन, राइबोसोम क्या होता है, ये प्रोटीन सिंथेसिस का काम करता है बॉडी के अंदर, प्रोटीन बॉडी के अंदर प्रोटीन कैसे सिंथेसाइज होता है उसके लिए ये रिस्पॉन्सिबल होता है, तो उसके स्ट्रक्चर एंड फंक्शन के लिए, ठीक है, आरएनए के लिए एक तरीके से। इसके बाद में आता है Kailash Satyarthi, right of all children to the education, ठीक है, इसके लिए उन्होंने चिल्ड्रन एजुकेशन को भी किया और साथ ही साथ में उनको यूनेस्को से भी क्या है, उनके वर्क के लिए प्रेस किया गया है। ये चीज़ याद रखना, देखो ये कि he shared his prestigious award, यानी उनको अकेले को नहीं मिला, ये दो जनों को मिला था जो पीस प्राइज़ मिला था 2014 का, पीस कैटेगरी में है ना, 2014 में कैलाश सत्यार्थी और पाकिस्तान की है मलाला यूसुफई, मलाला यूसुफई, इन दोनों को मिला था। इनको गर्ल एजुकेशन के लिए, गर्ल एजुकेशन के फील्ड में इन्होंने वर्क किया था, उसके लिए इनको क्या मिला है, अवार्ड। इसके बाद में देखो अभिजीत बनर्जी, इनको किस लिए मिला है, ग्लोबल पॉवर्टी, पॉवर्टी को अवॉइड करने के लिए, पॉवर्टी को इरेडिकेट करने के लिए, एलिमिनेट करने के लिए, ठीक है, अभिजीत बनर्जी को इकोनॉमिक्स के फील्ड में क्या मिला है, Nobel Prize, ठीक है। अब ये हमारे लिए नाम की ही वरीयता थी। इसके बाद में ये हमने देख ही लिया कि एक तो क्या मिलता है, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट, गोल्ड मेडल मिलता है, साथ में साथ में मॉनेटरी अवार्ड। जो पैसे अल्फ्रेड नोबेल ने कमाए थे, जो मनी उन्होंने कमाई थी, उसी से डिस्ट्रीब्यूट किया जाता है Nobel Prize. अब ये Nobel Prize देखो, वैसे तो इसके बारे में ये भी डिटेल्स है कि Nobel Prize जो केमिस्ट्री का कौन देता है, फिजिक्स का कौन देता है, फिर ऐसे बोल सकते हैं कि Swedish academy of science chemistry और फिजिक्स का देती है, Swedish academy of medical science वो इसका मेडिसिन का देती है, पीस का, हाँ ये इंपॉर्टेंट रखना, हाँ बैंक ऑफ स्वीडन देती है इकोनॉमिक्स का, और कौन सा बच गया, हाँ स्वीडिश एकेडमी ऑफ लिटरेचर ये देती है लिटरेचर का। यानी कि सारे के सारे ही स्टॉकहोम में, स्वीडन में मिलेंगे हमें। देखो फिजिक्स, केमिस्ट्री शॉर्टकट में लिख देता हूँ, मेडिसिन, इन दोनों का देती है स्वीडिश एकेडमी ऑफ साइंस, इसका देती है Swedish academy, Swedish academy of medical science, ठीक है, तीन हो गए। इसके अलावा इकोनॉमिक्स और ये हमारा लिटरेचर, इसका देती है बैंक ऑफ स्वीडन, ठीक है, और लिटरेचर का देती है स्वीडिश एकेडमी ऑफ लिटरेचर। तो ये पांच जो प्राइज़ है वो स्वीडन में मिलते हैं। लेकिन जो पीस प्राइज़ है वो नॉर्वे की पार्लियामेंट देती है।
ये याद रखना कि जो पीस प्राइज है वो नॉर्वे की पार्लियामेंट देती है, पीस का प्राइज, पीस के लिए जो ये मिलता है हमें Nobel Prize, वो कौन देती है? नॉर्वे की पार्लियामेंट। अब बहुत इजी इजी क्वेश्चन है, आई थिंक आप आराम से कर लोगे इन चीज़ों को। तो कि the Nobel Prize in the economic science was established in the memory of Alfred Nobel, ठीक है। The Nobel Prize are awarded annually on December tenth. How many Nobel Prize are awarded each year? तो देखो हर साल हमें पता है सिक्स फील्ड में मिलता है, तो छः Nobel Prize अवार्ड कर होते हैं। और मैक्सिमम एक Nobel Prize कितने लोगों को दिया सकता, दिया जा सकता है? तो तीन पर्सन एक Nobel Prize को शेयर कर सकते हैं, यानी पीस की कैटेगरी में एक साथ तीन लोगों को दिया सकता है वो एक मेडल, ठीक है। यानी मॉनेटरी बेनिफिट होगा जो तो तीन हाफ में डिवाइड हो जाएगा, one third one third one third सबको मिल जाएगा, सबको एक एक वो मिल जाएगा डिप्लोमा, सबको एक एक मेडल मिल जाएगा, पर वो एक ही मेडल, एक काउंट क्या होगा, वो एक ही Nobel Prize है, तीन Nobel Prize नहीं है ऐसे, ठीक है। और ऐसे ही छः फील्ड में मिलता है। In which category did Malala Yousafzai receive the Nobel Prize? तो हमें पता है पीस की कैटेगरी में, किसके साथ? कैलाश सत्यार्थी 2014, ठीक है। इसके बाद में आता है the Nobel Prize in literature recognise outstanding achievement in poems and short stories, novel writing, play writing and essay writing, all of above. तो सभी राइटिंग वर्क के लिए क्या मिलता है? Nobel Prize, उसी को Nobel Prize of literature बोलेंगे। The national prize, the Nobel Prize includes the medal. उसके अलावा क्या होता है? Financial reward, scholarship for the future studies नहीं, job opportunity at the Nobel affiliated institution नहीं, exclusive membership in the Nobel Laureates Club नहीं। सीधा सीधा एक तो हमने मेडल मिल गया, एक हमें सर्टिफिकेट मिल गया, उसके अलावा हमें क्या मिला है? फाइनेंशियल रिवॉर्ड यानी मॉनेटरी बेनिफिट, पैसे मिलेंगे, ठीक है। वो is the responsible for awarding the Nobel Peace Prize? ये देखो वो कौन है? नॉर्वेजियन नोबेल कमेटी, नॉर्वे की पार्लियामेंट। और तो ये देखो, ये भी नाम याद रखना, अगर ऐसा मिल जाए अगर आपको कि कैरोलिंस्का कायरोलॉजिकल इंस्टीट्यूशन, ये देता है मेडिसिन का, कैरोलिंस्का कायरोलॉजिकल इंस्टीट्यूट ऑफ स्वीडन, ठीक है, ये देता है किसका? मेडिसिन का। ये वाला Royal Swedish Academy of Science देती है फिजिक्स एंड केमिस्ट्री का, ठीक है। स्वीडिश एकेडमी लिटरेचर का। इसके बाद में क्या बच गया? बैंक ऑफ स्वीडन किसका देती है? इकोनॉमिक्स का।
तो एक, दो, तीन, चार, पाँच, एक कौन सा बच गया हमारा? फिजिक्स, केमिस्ट्री और मेडिसिन, इकोनॉमिक्स और लिटरेचर और पीस का ये है ही, कौन देती है? नॉर्वेल नोबेल कमेटी, जो कि नॉर्वे नॉर्वे की पार्लियामेंट है, ठीक है। ये छः के छः हमारे नोबेल हो गए और हमें पता भी है कौन देता है। इसके बाद में देखो, how many individual can share a Nobel, ठीक है, तीन लोग शेयर कर सकते हैं एक Nobel Prize को। Who was the youngest Nobel laureate to receive the Nobel Prize? सबसे यंग पर्सन जिसने Nobel Prize जीता वो कौन थी? मलाला यूसुफई, ठीक है। साइंस के फील्ड में अगर किसी ने पहला जीता था तो वो कौन थी? मैडम क्यूरी, फर्स्ट वुमन, ठीक है। The Nobel Peace Prize is awarded annually in which city? Nobel Peace Prize, ठीक है। तो देखो नॉर्वेजियन पार्लियामेंट देती है तो उसकी कैपिटल सिटी नॉर्वे में ही मिलेंगे सारे के सारे, सॉरी पीस नॉर्वे की पार्लियामेंट देती है तो नॉर्वे की कैपिटल में मिलेगा, और बाकी कौन सी सिटी में मिलेगा? स्टॉकहोम, क्योंकि बाकी के पांचों केमिस्ट्री, फिजिक्स, इकोनॉमिक्स, लिटरेचर और मेडिसिन, इनको कौन देता है? स्वीडन की गवर्नमेंट, तो स्टॉकहोम में मिलते हैं। इसके बाद में है which of the following Nobel Prize was not established by Alfred Nobel. Alfred Nobel की विल के अकॉर्डिंग केवल पांच ही Nobel Prize थे, ठीक है। कौन कौन से? फिजिक्स, केमिस्ट्री, मेडिसिन, लिटरेचर और पीस। ये पांच प्राइज इस्टेब्लिश हुए थे। बाद में लेटर 1968 में कौन सा इस्टेब्लिश कर दिया? इकोनॉमिक्स, ठीक है। तो कौन सा नहीं था? Economics. Which of the following category is not recognized by the Nobel Prize? Mathematics. Who was the first Indian to receive the Nobel Prize? Rabindranath Tagore. ये तो हमने कोई दस पंद्रह बार डिस्कस कर लिया होगा। फर्स्ट Nobel Prize में भी, फर्स्ट इन इंडिया में डिस्कस कर लिया, अवार्ड्स में भी डिस्कस कर लिया, Nobel Prize में भी डिस्कस कर लिया। Rabindranath Tagore was awarded the Nobel Prize in which category? Obviously literature. Who was the first Indian woman to receive the Nobel Prize? तो Mother Teresa. In which year did C V Raman receive, receive the Nobel Prize? 1930. आज़ादी का टाइम है, लाहौर सेशन हुआ है अभी रिसेंटली 1929 में, ठीक है, जिसमें हमने आज़ादी डिक्लेयर कर दी, हमारा इंडिपेंडेंस डे डिक्लेयर कर दिया 26 जनवरी 1930 को। हम पहला हमारा क्या बनाएंगे? इंडिपेंडेंस डे, ठीक है, उसी साल देख लो ये हुआ है, तो अब याद रह जाएगा तुम्हें। Which Indian scientist won the Nobel Prize in the physiology और medicine for their work on the structure of function of structure and function of ribosome? तो इसका देख लेते हैं। देखो हरगोविंद खुराना, जेनेटिक कोड, ठीक है। फिर आता है वेंकट रमन रामाकृष्णन, इनको किसके लिए मिला था? राइबोसोम। तो हमारा आंसर तो क्या हो गया? Venkat Raman Ramakrishnan. Subrahmanyan Chandrasekhar, evolution of star, ठीक है, स्टार के इवोल्यूशन के लिए। और एस चंद्रशेखर, ये तो सेम ही हो गया है ना। यहाँ अगर अब आ जाए सी वी रमन तो रमन इफेक्ट, ठीक है। तो ये दोनों ऑप्शन तो उन्होंने सेम ही लिख दिए, ठीक है। तो हमारा आंसर हो गया Venkat Raman Ramakrishnan. In which year did Malala Yousafzai and Kailash Satyarthi jointly receive the Nobel Prize Peace Prize 2014? Who was awarded the Nobel Prize in Literature in 1913, becoming the first non-European Nobel laureate? तो Rabindranath Tagore. Which Indian Nobel laureates is known for the, their groundbreaking contribution to the microcredit and poverty alleviation, alleviation program? यानी पॉवर्टी को हटाने वाले जो भी प्रोग्राम्स होते हैं कि पॉवर्टी रिमूव हो जाए, उनके लिए जो डिस्कवरी की है, उनके लिए जो, अ, फंडामेंटल प्रिंसिपल्स को स्टडी किया गया है, वो कौन है? हमारे क्या आएगा? अभिजीत बनर्जी। और अगर वैसे तो अभिजीत बनर्जी आएगा, पर इकोनॉमिक्स फील्ड का है तो यहाँ हमारे अमर्त्य सेन भी आंसर हो सकता है, ठीक है, क्योंकि उन्होंने सेम सेम काम ही है दोनों के लगभग, ठीक है। पर पॉवर्टी एलिविएशन प्रोग्राम, अगर पॉवर्टी एलिविएशन मिल जाता है तो हमें अभिजीत बनर्जी का ही नाम लेना है। अगर इकोनॉमिक्स साइंटिस्ट, इकोनॉमिक्स को स्टडी करने के लिए किसको मिला था और भी अदर चीज़ों को, तो वो क्या हो जाएगा? अमर्त्य सेन। इसके बाद में चलते हैं हम, तो आज की क्लास को यही एंड करते हैं। होप, आई होप कि ये बेनिफिशियल होगा आपके लिए और हम आगे ऐसी ही क्लास लाएंगे, तो आप फिर जुड़े रहिए हमसे, ठीक है। Thank you, thank you very much.
Take free offline mock test every Sunday and evaluate your preparation. For this, visit our academy. Jai Hind.